Hi friends, welcome back to my channel. This is Amrit here and today we will do the prediction of 23 September IELTS exam. So इसमें लिसनिंग, रीडिंग, राइटिंग में कौन कौन से टास्क आ सकते हैं, कैसे टास्क आ सकते हैं, क्या लेवल होगा एग्जाम का, उसके बारे में आज हम बात करने जा रहे हैं। एंड स्टार्ट करते हैं लिसनिंग से। सो, 23 के एग्ज़ाम जो ये एकेडमिक, सॉरी यहाँ पे एकेडमिक लिख दिया मैंने, एकेडमिक प्लस जीटी बोथ दोनों कैंडिडेट्स का है ये। इसका एग्ज़ाम लेवल है जो वो इजी टू मॉडरेट लेवल रहने वाला है। थोड़ी लिसनिंग का जो थोड़ी मॉडरेट लेवल की रहेगी एंड इसमें टू वर्ड्स, सेक्शन वन में टू वर्ड्स और नंबर ब्लैंक्स आने के चांसेस हैं एंड सेक्शन टू में डबल मल्टीपल ब्लैंक्स आने के चांसेस हैं एंड सेक्शन थ्री में long multiple and long MCQ and double multiple आने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं एंड सेक्शन फोर में वन वर्ड ब्लैंक्स जो आ सकती हैं। सो, ये मैं आपको एक एडवाइस देना चाहूँगी कि सेक्शन थ्री और फोर है जो दोनों ही इनकी फ्लुएंट स्पीड आने के काफ़ी चांसेस हैं, तो आप जो भी प्रैक्टिस करेंगे, आप लिसनिंग की जितनी भी प्रैक्टिस करेंगे सारी प्रैक्टिस आप 1.25 की प्रैक्टिस स्पीड पर करके ही करें। ओके, ये आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल रहेगी ताकि एग्जाम के टाइम आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। तो one more thing I want to tell you that कि मैं अपने यूट्यूब चैनल पे अपने लिसनिंग की जो वीडियोज़ है वो डालती हूँ, आप वो मेरे साथ प्रैक्टिस कर सकते हो। वो मैं बिल्कुल इन जो भी सेक्शंस होते हैं इनको ध्यान रख कर ही वो वाली वीडियोज़ है जो प्रिपेयर करती हूँ लिसनिंग की, तो वो आप डेली बेसिस पे मेरे साथ प्रैक्टिस कर सकते हो। डेफिनेटली आपके जो डिज़ायर्ड बैंड आप गेट करोगे। एंड रीडिंग की बात करें तो रीडिंग का जो इसके भी इजी टू मॉडरेट लेवल रहने के चांसेस है। पैसेज है जो पैसेज वन में true false not given blanks, वो वन वर्ड की ब्लैंक्स है जो आने के चांसेस हैं। एंड पैसेज टू में लिस्ट ऑफ हेडिंग, समरी और राइटर ओपिनियन आ सकते हैं। एंड पैसेज थ्री में MCQ, yes no not given and blanks आने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं। एंड बहुत ज़्यादा चांसेस हैं इसमें कि जो रियल एग्ज़ाम मटेरियल है जिसमें से आप लास्ट टेन मंथ्स का जो पूरा मटेरियल है जो बाय कर सकते हो बिल्कुल ही लेस प्राइस में, और बहुत ज़्यादा ज़्यादातर टास्क है जो उसमें से रिपीट होते ही हैं। लास्ट वाला एग्ज़ाम था उसमें कोई टास्क रिपीट नहीं हुआ था, बट उसके पहले जो फोर एग्ज़ाम हुए थे उन फोर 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 के फोर एग्ज़ाम्स में जो इस मटेरियल में से जो कोई ना कोई लिसनिंग का या फिर रीडिंग का टास्क का जो रिपीट हुआ था। सो रेपिटेशन होने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं इसमें भी। And real exam material buy करना चाहते हैं, उसमें आपको लास्ट टेन मंथ का रियल एग्जाम मटेरियल मिलेगा जिसमें आपको चारों के चारों मॉड्यूल्स होंगे, बहुत ही लेस प्राइस पे आपको मिलेगा। ये इसमें आपकी प्रैक्टिस में बहुत ज़्यादा हेल्प होगी because इतनी बुक्स रीड करने की बजाय अगर आप रियल एग्जाम मटेरियल के साथ प्रैक्टिस करते हो, एक तो आपको एग्ज़ाम का लेवल कैसा आता है, पिछले एग्जाम्स कैसे जा रहे हैं उनके बारे में पता लगेगा एंड आपकी साथ ही साथ में प्रैक्टिस भी हो जाएगी।
एंड चलिए राइटिंग की बात करते हैं। राइटिंग टास्क वन में मैप आने के चांसेस है, बार और कॉम्बिनेशन आ सकता है इनमें इनमें से कोई भी। एंड टास्क टू में discuss both views, agree disagree और पॉजिटिव और नेगेटिव डेवलपमेंट आने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं। एंड uh, बात करते हैं प्रेपरेशन अगेन अगर आप प्रेपरेशन कर, कर की बात करते हैं कि कैम्ब्रिज की बुक का जो थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन और सेवनटीन में से प्रैक्टिस कर सकते हैं, बहुत ही अच्छी बुक्स हैं। अगर आप इन सभी बुक्स की प्रैक्टिस नहीं कर सकते तो आप हमसे रियल एग्जाम मटीरियल है जो लास्ट टेन मंथ्स का बाई कर सकते हो। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया है कि इसमें क्या होगा, आपको चारों के चारों मॉड्यूल्स मिलेंगे with trending cue cards and जो मक्कड़ की न्यू पीडीएफ आई है वो भी आपको प्रोवाइड की की जाएगी और um, इस ये डेफिनेटली आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा आपकी एग्जामिनेशन की प्रिपेयर करने में, प्रेपरेशन करने में। ओके, अगर um, अगर किसी भी स्टूडेंट को किसी भी टास्क में कोई भी प्रॉब्लम आती है तो they can contact me on the given below number. So ये नंबर पे मुझे व्हाट्सअप कर सकते हो। आपको जिस टास्क में जो भी सेक्शन uh, में प्रॉब्लम आती है, लाइक रीडिंग के किसी एमसीक्यू में प्रॉब्लम आती है या ब्लैंक्स में आती है, तो किसी भी टाइप में प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे बता सकते हो। मैं आपको uh, वैसी ही टिप्स की वीडियो है जो या फिर वैसी uh, उसके साथ आपकी प्रॉब्लम के साथ रिलेटेड है जो वीडियो आपको मैं सेंड कर दूंगी। Okay, thank you guys. Video को चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर दें एंड वीडियो को लाइक कर दें। Thank you.